हेलो एवरीवन वेलकम अगें टू लंडरे देतिमन देखे रीट का रिजल्ट आपका आचुका है सबी को जो है वो अपने मार्क जो है वो पता लग चुके हैं ठीक है कि कौन जो है वो अब रीट मुख्य परिक्षा में सामिल हो सकता है फॉर्म जो है ये भी जल्दी आ फरवरी में जाके जो है वो आपका एक्जाम लिया जाएगा यानि काफी टाइम आपको मिल रहा है बिल्कुल भी जिसने पढ़ाई नहीं की है यदि वो भी स्टार्ट करेगा तो वो भी बहुत अच्छा जो है वो स्कोर कर जाएगा एक्जाम में यहाँ पर आप जो है कैसे बनाना है अच्छे तरीके से पढ़ाई करके बनाना है बिल्कुल जीरो से सुरुआत करनी है कैसे करनी है सुरुआत कहां से करनी है सबी बाते में आपको भी बताऊंगी और जो भी इंपोर्टेंट जो बिंदू होंगे उन पर अभी हम बात करने वाले हैं तो सबसे प खरीद के लाते हैं और उसमें जैसे-जैसे दिया होता है वैसे करना स्टार्ट कर देते हैं जबकि गाइड में जो है वो बहुत सारी चीज़ें दी हुई होती है जो कि आपके अधर एक्जाम के लिए भी होती है तो यहां पर सबसे पहले आपके जो सलेबस दिया है उसको जाता है ठीक है अभी तक RBSC की बुक चल रही थी अब NCRT के चल रही है नCRT के साथ में आपकी RBSC की एक iPhone X 민akos XL रही है हमारा राजिस्थान की यानि की चिम revenue आ सिर्थ की ightil सुझ से 12 तक की नहीं की है, zero से शुरुवात करेंगे अभी, और जिन्होंने आगे कर भी ली है, वो भी zero से शुरुवात करें, ये सोचे कि हमने चार महीने जो है, वो बिल्कुल जोग देने हैं, ठीक है, अच्छे तरीके से, जिनको समय नहीं मिलता है, वो बिल्कुल धीरे-धीरे प्रयास क करें, चार महीने काफी होते हैं, तो सबसे पहले आपने syllabus जो है वो देख लिया, syllabus में क्या-क्या पूछा जा रहा है, ये आपको पता चल गया है, आप क्या करना है आपको, कि सबसे पहले जो scoring विसे हैं, उनको आपको देखना है, scoring विसे, जो कि आपके subject, यानि विध्याली व सो marks का है, लिवल टू में जो है, वो 80 marks का है, तो ये सबसे जदा scoring विसे हो गए आपके, 300 marks में से 200 marks तो आपके यही हो गए, इन पर आपको जादा ध्यान देना है, यहां से marks बिलकुल भी नहीं कटने चाहिए, ऐसे आपको तयारी करनी है, ठीक है, और ये दोनों ही चीज़ पढ़े और उनको छोड़ दिया फिर भी यहां पर आपको जो है वो पातरता परिक्षा थी आपको 90 माक्स ही लाने थे आप तो ऐसा नहीं होने वाला है 90 माक्स से आपका काम नहीं चलेगा आपको जो है वो अच्छे से त्यारी करनी पड़ेगी जब मेरिट लिस्ट में आपक वो तयार करेंगे ठीक है कुछ भी उसमें से ना चूटे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग सिलेबस से बाहर नहीं सिलेबस के अकॉर्डिंग ही काम करना है आपको और NCRT और RBSC दोनों को महत्व देना है लेवल बन है जो है वो 6 से 10 तक की जो बुक इनको ध्यान में रखे और लेवल टू जो है वो 6 से 12 तक की बुक को ध्यान में रखे तो ये चीज़ आपको समझ में आई होगी कि केवल प्रशन उत्तर सिरीज जो है उसके भरोसे आपको नहीं बैटना है प्रशन उत्तर आप जब करिएगा जब आपने डिटेल में सारी जानकारी ले ली हो ठीक कि मुझे पता था कुशन पेपर किस टाइप का ऴो बनेगा ठीक या रहा है आपका कुशन पेपर तो ये चीज़ पता रहती है कि यहाँ पर जो है आपके जो फैक्ट जो है वो आपके जयादा पूछे जाने वाले हैं रीट की बात करें ठीकिर जो आप एक्जाम दे चुक क्योंकि NCRT की बुक जो है वो इस तरीके से तयार की गई है कि इसमें जो है वो आपको फैक्ट कम कंसेप्ट जादा मिलेगा जोग्रफी में अगर बायू मंडल का टॉपिक है ठीक है प्रतवी की गतिया टॉपिक है आप हर चीज को कैसे रट सकते हो जब तक आपको पूरा कं कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है ठीक है पबने है ये ऐसे टॉपिक है जिनकी आप जो है वो कितने भी जो है फैक्टर रटलो कंसेप्ट आपके क्लियर नहीं है तो आप कैसे वाइट कर पाओगे एक्जाम में जहां वन लाइनर की बात होती तो मैं भी स्टार्ट कर देती और आपको बोल देती कि आप जो है वो इनको कर लो और पास हो जाओगे, जहां मुझे नहीं लगता है तो वहां पर मैं ये चीज नहीं स्टार्ट करती हूँ, बच्चों के साथ जो है वो खिलवार जो है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि बच्चे जो है वो महनत कर र इसके अलावा आपका एच टैट है, पंजाब टैट है, ये वन लाइनर आप कर लोगे तो वहाँ आपका काम चल जाएगा, अब नहीं चलेगा, रीट मेंस है, पटवार है एक्जाम, फर्स्ट ग्रेड, सेकिंड ग्रेड, ये ऐसे एक्जाम होते हैं, जहाँ पर आपके प्लस पॉइंट क्या-क्या मिल रहा था, एक तो आपकी जो है, वो नेगटिव मार्किंग नहीं थी, ठीक है, दूसरे आपको 90 नंबर जो है, यही लाने थे, ये प्लस पॉइंट था, इसके अपोजिट जो है, अब नेगटिव मार्किंग है, नब्बे सौ से आपका काम न अच्छे तरीके से, ठीक है, और नंबर के वल उन ही का पढ़ेगा, जो की एक नंबर आगे, या दो नंबर आगे होंगे, ठीक है, और एक एक नंबर आपको पीछे कर देगा, औरों से, तो यहाँ पर मैंने आपको दो चीजें बताई, कि एक तो स्कोरिंग विसे जो है, इ बहुत अधिक फोकस करना है, कई बोलते हैं, हमने तो राजी सांजी के पढ़ लिया है, रीट में ही पढ़ लिया था, अब हम पढ़ के क्या करेंगे, ऐसा नहीं है, आपको दुबारा से स्टार्ट करना चाहिए, दुबारा से आपको ये पढ़ना चाहिए, ठीक है, तो य ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी और प्रशनोत्ता सीरीज के भरोसे नहीं बैटना है कि प्रशनोत्ता सीरीज जो है वो निकाल दी जाएगी तब हम करेंगे ये पूरा पढ़ने के बात की बात होती है यही मैंने रीट में भी आपको बोला था कि जिन अवच्चों ने चैप्टर पढ़ लिए हैं वो केवल कोशनान सीरीज से काम चला सकते हैं वहां आपका काम चल गया अब नहीं चलेगा ठीक है तो क्या करना है आपको आप अगर नोट्स तयार कर रहे हो चाहे लेवल वन का हो लेवल टू का हो विस्टित में नोट्स तयार वैसे भी जो राजिस्थान की जो भी योजनाएं हैं वो तो आप other subject में भी पढ़ोगे तो यही सब कुछ जो है वो current affair में पूछा जाएगा तो इसलिए current affair के लिए अभी अभी से है तैयारी जो है वो ना करें यहाँ पर जो है वो 10-12 marks जो है वो आपके चाहे लेवल 1 हो लेवल 2 हो इतना ही आपके पूछा जाने वाला है current affair तो यहाँ पर जो है समय बरवाद ना करें क्योंकि current affair जो है इसकी कोई न तो सीमा होती है ठीक है इसका कोई अंत नहीं होता है तो इसी लिए इसको जो है last time के लिए छोड़ें इस पर अभी से जो है वो समय बरवाद ना करें समय किसको देना है समय मैंने आपको बताया कि एक तो जो है वो आपको अपने subject पर देना है समय ठीक है दूसरा आपको राजिस्थान जीके में आपको समय देना है तो यही आपका जो है वो 200 marks का हो गया एक जो आपका IT का है आपको लग रहा है कि IT जो है वो information technology जो level 1, level 2 में नया जुड़ा है जिन बच्चों को computer practical तोर पर जो है जिनको आता है बहुत अच्छे से वो इस भरोसे में ना बैठे कि IT का हम बहुत अच्छे से कर जाएंगे ठीक है यानि computer के बारे में तो आपको पूरी knowledge होनी चाहिए computer के बारे में आपको complete knowledge होनी चाहिए theoretical तो इस चीज का आपको विशेज जिहान रखना है IT जब आप पढ़ेंगे जब आप जानेंगे कि यहां पर जो है IT के माध्यम क्या क्या रही है पहले जो है वो क्या रहा था रेडियो रहा था ठीक है उसके बाद जो है ऐसे अलग लग जो है चीजे आते रही आधनिक जो है समय में computer चल रहा है computer के बारे में जो है वो knowledge होनी चाहिए हर teacher को हर अध्यापक को इसी लिए ये subject जो है वो जोड़ा गया है कैसे आप जो है वो पढ़ाओगे इस चीज़ का आपको विशेज ध्यान रगना है IT के लिए जो है आपको 9th से लेकर NCRT की बुक जब आप लेकर आओगे तो 9th से लेकर 12 तक जो है वो आपको यहा पूछा है तो ये चीज़ आपको मिल जाईगी यानि computer की knowledge आपको होनी चाहिए इसी के लिए जो है ये IT जो subject है ये जोड़ा गया है psychology की अगर बात करें तो education psychology पहले भी आपने पढ़ी है REIT में यहां आपको कोई problem भी नहीं आएगी education psychology में तो scoring जो subject है इनको आपको ध्यान देना है education psychology को देना है ठीक है इसके अलावा SST आपको ध्यान में रखनी है और राजिस्तान जी के ध्यान में रखना है जिन्नों ने पहले से भी पढ़ लिया है वो बच्चे भी इस चीज़ को मानें कि ऐसा बिलकुल ना सोचे हमने पहले अब हम बिलकुल नहीं पढ़ेंगे बिलकुल start करिए zero से start करिए चाहे आपने पहले पढ़ा हो या नहीं पढ़ा हो अपने जो भी notes है इनको update करिए पुरानी जो भी चीज़े है ठीक है quality में जो भी चीज़े है आप लोगों को notes के माद्यम से मिल गई है जो भी चीज़े change ह गई है तो उनको बदल ये ठीक है तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है तब भी आप जो है वो विस्तरित तरीके से जो है तैयारी कर पाऊगे तो अगर आपको मेरी बाते जो हैं वो समझ में आई हैं तो आप follow करिए और ये बातें ऐसी हैं जो आपको हर कोई नहीं आप जो है क्या करो वन लाइनर सीरीज जो है उसका वेट कर लो वन लाइनर सीरीज आपको जो है वो एक बुक में पूरी मिल जाएगी इनको आप पढ़ जाओ और आपका सेलेक्शन हो जाएगा नहीं होगा देखिए ध्यान रखिए क्योंकि जो भी बोलते हैं बाद में आ तब आपस आके आप मुझे ही क्या करोगे बोलोगे कि मैं जो है वो आपने कैसा दिया हमारा तो सेलेक्शन ही नहीं हुआ तो बच्चों के साथ तो खिलवाड बिल्कुल नहीं करना है हर एक इंसान जो है देखिए महनत क्यों कर रहा है पैसों के लिए बिल्कुल पर आप खड़े हो सके, खड़े होकर बोल सको कि मैं एक teacher हूँ, उसके लिए कर रहे हूँ, ठीक है, तो हर कोई महनत कर रहा है, महनत बरवाद नहीं होनी चाहिए, किसी के साथ खिलवाड नहीं होना चाहिए, तो ये चीज मुझे आप लोगों को बतानी थी, आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी मेरी बाते हैं, तो आप जो हैं वो ध्यान दीजिएगा, चार महीने जो हैं वो बहुत होते हैं, किसी भी exam को fight करने के लिए, यहाँ पर जो बहुत अच्छा score करने के लिए, और selection पाने के लिए, तो जिन्होंने बिल्कुल शुरवात नहीं क